दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं, ओजोन परत को मापा जाता है। ऑप्शन है डोबनसन स्पेक्ट्रोमीटर से, फोटोमीटर से, प्रकाश वर्ष से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है ए, डोबनसन स्पेक्ट्रोमीटर से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिट्टी का लाल रंग इसके ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। तो इसका ऑप्शन है निकेल, लोहा, नाइट्रोजन, सल्फर। तो इसका सही ऑप्शन है लोहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से प्राकृतिक संसाधनों को चिन्हित कीजिए। तो ऑप्शन है जीव जंतु, वायु, खनिज पदार्थ, उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से पृथ्वी के भीतर पाए जाने वाले संसाधनों को चिन्हित कीजिए। तो इसका ऑप्शन देखिए, वन संपदा, खनिज पदार्थ, जल, उपयुक्त सभी। तो इसका सही ऑप्शन है खनिज पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हवा प्राकृतिक संसाधन है। तो भीतरी, बाहरी, मध्य स्तरीय, ए तथा बी। तो इसका सही ऑप्शन है बाहरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सोना, कोयला अभ्रक संसाधन है। तो ए है अवनीकरण, बी है नवीनीकरण, ठीक है, ए तथा बी और उपयुक्त सभी। तो इसका सही ऑप्शन है बी, नवीनकरण। ठीक है, नवीकरण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भूक्षरण कहते हैं किसको कहते हैं भूक्षरण? तो इसका ऑप्शन देखिए, मिट्टी के टूटने फूटने को, मिट्टी के कणों के स्थानांतरित होने को, ठीक है, मिट्टी के कटने को, मृदा विगलन को। तो इसका सही ऑप्शन है मिट्टी के कटने को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मृदा कटाव से भूमि के किस पक्ष में ह्रास होता है? ऑप्शन है उर्वरता में, मृदा ताप में, मृदा आर्द्रता में, मृदा संरचना में। तो इसका सही ऑप्शन है उर्वरता में ह्रास होता है। ठीक है, ऑप्शन ए सही है। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, भारतवर्ष में कितने हेक्टेयर भूमि में कृषि होता है? तो इसका ऑप्शन है 130 मिलियन, 132 मिलियन, 145 मिलियन, 150 मिलियन। तो इसका सही ऑप्शन है 145 मिलियन में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भौतिक तथा जैविक पर्यावरण में क्या है? ठीक है, कोई अंतर नहीं है, अंतर है, आंशिक अंतर है, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो अंतर है। ठीक है, भौतिक और जैविक पर्यावरण में अंतर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वायु, जल एवं स्थल को किन गुणों में परिवर्तित के फलस्वरूप प्रदूषण होता है? इसका ऑप्शन देखिए, रासायनिक, भौतिक, जैविक, उपयुक्त सभी। तो इसका सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी, सभी तरीकों से प्रदूषण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पृथ्वी का वह भाग जिसमें रेत, चट्टानें, मिट्टी आदि आते हैं उसे कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन देखिए जलमंडल, वायुमंडल, जीवमंडल, स्थलमंडल। तो सभी जो आते हैं उसमें स्थल मंडल में सभी आते हैं, रेत, चट्टानें, मिट्टी आदि। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पृथ्वी पर जितनी भी नदियां हैं, तालाब हैं, झील हैं, समुद्र हैं, वे किस मंडल में आते हैं? ऑप्शन देखिए जीवमंडल में, स्थल मंडल में, जल मंडल में, वायुमंडल में। तो इसका सही ऑप्शन है जल मंडल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, एशियाई शेर के संरक्षण के लिए गिर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? जो गिर अभ्यारण्य है एशियाई जो शेर है उसके संरक्षण के लिए कहाँ स्थित है? ऑप्शन है असम, गुजरात, मेघालय, मध्य प्रदेश। तो इसका सही ऑप्शन है गुजरात में स्थित है। ठीक है, पीने के पानी में पारा की यह मात्रा सुरक्षित मानी जाती है, यानी पारा की मात्रा कितनी सुरक्षित मानी जाती है प्रति लीटर? तो इसका सही ऑप्शन है ए। ठीक है, point zero zero one milligram प्रति लीटर पारा जो रहेगा पानी में तो सुरक्षित माना जाता है पानी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है दलहनी फसलों की जड़ों में पाया जाता है, जो दलहनी फसल हैं उसमें क्या पाए जाते हैं? ऑप्शन देखिए फफूंद, वायरस, बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा। तो उसमें फफूंद पाए जाते हैं, ऑप्शन ए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वायु, जल, पृथ्वी तथा वनस्पति से मिलकर बना होता है, क्या बना होता है? देखिए ऑप्शन देखिए भौतिक पर्यावरण, आर्थिक पर्यावरण, सामाजिक पर्यावरण, मनोवैज्ञानिक पर्यावरण। तो इसका सही ऑप्शन है ए, भौतिक पर्यावरण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पर्यावरण में क्या होता है? केवल भौतिक वस्तुएं होती हैं, केवल अभौतिक वस्तुएं होती हैं, ए एवं बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है सी। ठीक है, ए और बी दोनों, यानी केवल भौतिक वस्तुएं होती हैं, केवल अभौतिक वस्तुएं होती हैं पर्यावरण में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, समय एवं स्थान में परिवर्तन होने पर पर्यावरण में भी परिवर्तन होता है, कभी-कभी परिवर्तन होता है, परिवर्तन नहीं होता है, इनमें से कोई नहीं। ये ऑप्शन है, ऑप्शन इसका ए सही है, परिवर्तन होता है समय समय पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है मनुष्य को उन्नत एवं सम्य बनाने के लिए क्या आवश्यक है? ऑप्शन देखिए संस्कृति, भूमि, धन, बुद्धि। तो इसका सही ऑप्शन है संस्कृति। ठीक है, मनुष्य को उन्नत बनाने के लिए संस्कृति बहुत ही आवश्यक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, प्राणियों के जीवन और विकास को प्रभावित करती है आमतौर से क्या प्रभावित करता है प्राणियों के जीवन को? ऑप्शन देखिए प्राकृतिक दशा, आर्थिक दशा, राजनैतिक दशा, सभी दशाएं। तो इसका सही ऑप्शन है ए। ठीक है, प्राकृतिक दशा प्रभावित करती हैं। ठीक है, नेक्स्ट है दशा विकास के प्रभावी पक्ष। ठीक है, हरित दशा विकास के प्रभावी पक्ष हैं, क्या इसमें से है प्रभावी पक्ष है? हरित क्रांति एवं आत्मनिर्भरता, तकनीकी विकास, उपयुक्त दोनों, कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है उपयुक्त दोनों। ठीक है, दशा विकास के प्रभावी पक्ष हैं हरित क्रांति एवं आत्मनिर्भरता और तकनीकी विकास, ये दोनों ऑप्शन सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। तो ऑप्शन देखिए, जम्मू कश्मीर में, अंडमान में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में। तो इसका सही ऑप्शन है अंडमान में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वह समुदाय जो किसी निवास स्थल में अनुक्रमण प्रारंभ करता है कहलाता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन देखिए, सेरल समुदाय, प्रारंभिक समुदाय, जैव जाति समुदाय, इकोसियर। तो इसका सही ऑप्शन है जैव जाति समुदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, घासी मैदान जहां कुछ पेड़ कहीं कहीं पर हो क्या कहलाता है? ठीक है, कहीं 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 पर पेड़ जो होते हैं वो क्या कहलाता है? तो सदाबहार जंगल, सदाबहार जंगल दो बार हो गया है। और सी ऑप्शन देखिए सवान, और डी है पतझड़ वन, तो इसको कहते हैं सवान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मृदा के नाइट्रीकरण में सीमा निर्धारित करने वाला कारक है। ए है मृदा पीएच, प्रकाश, तापमान, वायु। तो इसका सही ऑप्शन है मृदा पीएच। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय जैव विविधता अधिनियम संसद द्वारा पारित किया गया है। कब पारित किया गया है? ऑप्शन देखिए, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में, दो हज़ार में, दो हज़ार दो में। तो इसका सही ऑप्शन है दो हज़ार दो में। चलिए नेक्स्ट को देखिए दोस्तों, टेम्परेट वन भारतवर्ष में कहाँ पाए जाते हैं? टेम्परेट जो वन है वो कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन देखिए, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, हिमालय, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है पश्चिमी घाट। नेक्स्ट देखिए, वन क्षेत्र के विनाश से इसमें कमी उत्पन्न होती है। ऑप्शन देखिए, वर्षा, मृदा अपरदन, चक्रवातों में भूस्खलन। तो इसका सही ऑप्शन है वर्षा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अम्लीय वर्षा में समाहित है। ऑप्शन देखिए, H two O, N O two, ठीक है, N O two, O three, C O two. तो इसका सही ऑप्शन है ए। ठीक है, S O two, N O two. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ग्रीन हाउस प्रभाव विश्व वातावरण के संदर्भ में संबंधित है। तो ऑप्शन देखिए, ठंडक एवं नमी से, उष्ण प्रभाव से, अधिक वर्षा एवं हरियाली से, मरुस्थलीकरण से। तो इसका सही ऑप्शन बी है। ठीक है, उष्मीय प्रभाव से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दो पारिस्थितिकी तंत्रों के बीच परिवर्तनीय स्थल एवं या वनस्पतियुक्त स्थलों के मध्य का नाम है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन देखिए, इकोक्लाइन, ठीक है, इकोटोन, इकैड, बैरियर। तो इसका सही ऑप्शन है इकोटोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भारतवर्ष में कुल कितने प्रारक्षण केंद्र बाघों के लिए निर्धारित हैं? तो ऑप्शन देखिए दस, बारह, चौदह, सोलह। तो इसका सही ऑप्शन है सोलह। सोलह केंद्र बाघों के लिए निर्धारित हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, निम्न अभ्यारण्यों में से किसे पक्षी अभ्यारण्य होने की ख्याति प्राप्त है? तो इसका ऑप्शन देखिए भरतपुर, सुंदरवन, बंदीपुर, मानस। तो इसका सही ऑप्शन है भरतपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, गुजरात का गिर अभ्यारण्य निम्न वन्य जीव के संरक्षण हेतु जाना जाता है। किसके लिए जाना जाता है? ऑप्शन देखिए एशियाई शेर, काला हिरन, बाइसन, नील गाय। तो इसका सही ऑप्शन ए है, एशियाई शेर के लिए जाना जाता है गिर अभ्यारण्य। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है बीओडी का अर्थ क्या है, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है? तो ऑप्शन देखिए biochemical oxygen demand, chemical oxygen demand, biotic समुदाय, बड़े टैंक में उगते शैवाल। तो इसका सही ऑप्शन है ए, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। ठीक है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन पीलिया का कारक है? ऑप्शन देखिए वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, तापीय प्रदूषण, मृदा प्रदूषण। तो इसका कारक है, क्या कारण है पीलिया होने का? तो जल प्रदूषण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भोपाल गैस त्रासदी हेतु उत्तरदायी गैस कौन सी है? ठीक है, तो ऑप्शन देखिए carbon monoxide, methyl isocyanate, ethyl isocyanate, N O thirty nine S O four. ठीक है, तो ऑप्शन इसका देखिए ए बी सही है। ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनाइड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ओजोन परत प्रभावी होती है। ऑप्शन देखिए वाहनों की अधिक संख्या द्वारा, उद्योग की अधिक संख्या द्वारा, सुपरसोनिक जेट विमान से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन सी है, सुपरसोनिक जेट विमान से प्रभावित होता है ओजोन परत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, प्रदूषण को इस प्रकार से प्रभा-, परिभाषित किया जा सकता है, किस प्रकार से? तो ऑप्शन देखिए पर्यावरण में अवांछनीय तत्वों का पाया जाना, ठीक है, मृदा के ऊपरी सतह का ह्रास, ऊर्जा का संरक्षण, उपयोग सभी। तो इसका ऑप्शन ए सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ध्वनि प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन देखिए यातायात नियंत्रण द्वारा, ध्वनि रोधी भवनों से, पर्याप्त शहरी नियोजन से, एक सड़कों के डिजाइन से, इनमें से सभी। तो इनमें से सभी, ठीक है, ये जो सभी हैं ये इस इनके द्वारा ध्वनि प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ध्वनि की प्रबलता मापने की इकाई क्या है? तो ऑप्शन देखिए एम्पियर, वोल्ट, ओम, डेसिबल। तो इसका सही ऑप्शन है डेसिबल। ठीक है, डीबी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नर्मदा नदी बांध के पर्यावरण से संबंधित है। तो ऑप्शन देखिए, सुंदरलाल बहुगुणा, मेधा पाटकर, विनोबा भावे, अन्ना हजारे। तो इसका सही ऑप्शन है मेधा पाटकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन देखिए, नैनीताल, संबलपुर जिले में, पलामू जिले में, कामरूप जिले में। तो इसका सही ऑप्शन है नैनीताल, यानी ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यूएनईपी का पूर्ण रूप क्या है, यानी फुल फॉर्म क्या है? ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है C, United Nation Environment Programme. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है, सुनामी शब्द किस भाषा से है? तो ऑप्शन देखिए, जापानी, चीन, कोरिया, मंगोलिया। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है जापानी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। तो ऑप्शन देखिए, केल्विन स्केल में, रिएक्टर स्केल में, डायोप्टर स्केल में, ल्यूमेन में। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है बी, रिएक्टर स्केल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पृथ्वी का वह भाग जिसमें जीवधारी रहते हैं। तो देखिए इसका ऑप्शन स्थल मंडल कहलाता है, जल मंडल कहलाता है, जीवमंडल कहलाता है, वायुमंडल कहलाता है। तो इसका सही ऑप्शन है ए, स्थल मंडल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है, प्राकृतिक संसाधन प्राप्त होता है किससे होता है? पृथ्वी द्वारा, जल द्वारा, वायु द्वारा, प्राकृतिक द्वारा। तो प्राकृतिक द्वारा, ऑप्शन डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में ऊपरी संसाधन की पहचान कीजिए। तो ऑप्शन देखिए, कोयला, सोना, अभ्रक, वायु। तो इसका सही ऑप्शन है अभ्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, भूरक्षण किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो ऑप्शन देखिए, भौतिकी, रासायनिक, जैविक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है रासायनिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फसलों का चक्रानुक्रमण आवश्यक है। तो ऑप्शन देखिए, खनिजों की बढ़ोतरी हेतु, मृदा की उर्वरता वृद्धि हेतु, प्रोटीन वृद्धि हेतु, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है बी, मृदा की उर्वरता वृद्धि हेतु। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रशांत घाटी कहाँ स्थित है? ऑप्शन केरल, मुंबई, राजस्थान, कश्मीर। तो इसका सही ऑप्शन है कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी सतह का कौन सा भाग वनाच्छादित है? सात परसेंट, चौदह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, पैंतीस परसेंट। इसका सही ऑप्शन है सी, अट्ठाईस परसेंट। नेक्स्ट देखिए, जल चक्र नियंत्रित होता है। तो इसका ऑप्शन देखिए, घासी मैदान से, प्लैंकटन से, वन से, एपीफाइट से। तो इसका सही ऑप्शन है वन से। नेक्स्ट देखिए, अधिकतम ऊर्जा निहित है उत्पादक में, उपभोक्ता में, अपघटक में, शिकारी जंतुओं में। तो इसका सही ऑप्शन है उपभोक्ता में, बी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हमारे राष्ट्रीय पशु एवं पक्षी क्रमशः हैं। ठीक है, इसका ऑप्शन देखिए, शेर एवं सारस, बाघ एवं शेर, शेर एवं मोर, हिरन एवं मोर। तो ये आप कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा इसका सही ऑप्शन क्या है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारे राष्ट्रीय पुष्प एवं वृक्ष क्या हैं? कमल एवं पीपल, कमल एवं बरगद, कमल एवं चंदन, इनमें से कोई नहीं। इसका भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर ऑप्शन बताइएगा कौन सा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय उद्यान में संरक्षण दिया जाता है केवल वनस्पतियों को, केवल प्राणियों को, वनस्पतियों एवं प्राणियों दोनों को, संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र को। तो इसका सही ऑप्शन है डी, संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र को। नेक्स्ट देखिए, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश, बिहार, असम, राजस्थान। तो इसका सही ऑप्शन है राजस्थान। नेक्स्ट देखिए, जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल, 16 दिसंबर, 5 जून, 29 दिसंबर। तो इसका सही ऑप्शन है 29 दिसंबर। चलिए नेक्स्ट देखिए, वन क्षेत्र के विनाश में इसमें कमी उत्पन्न होती है वर्षा, मृदा अपरदन, चक्रवातों में, भूस्खलन में। तो इसका सही ऑप्शन है वर्षा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व में पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन देखिए, 4 मई, 5 जून, 15 अप्रैल, 22 अप्रैल। तो इसका सही ऑप्शन है डी, 22 अप्रैल। और 5 जून को क्या मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय वन्य जीव संस्थान की स्थापना हुई। ऑप्शन है देहरादून, जयपुर, चेन्नई, मैसूर। तो इसका सही ऑप्शन है देहरादून। ठीक है, देहरादून। चलिए नेक्स्ट देखिए, प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम बनाया गया, कब बनाया गया? उन्नीस सौ इक्यासी में, 1975 में, 1985 में, उन्नीस सौ सत्तासी में। तो इसका सही ऑप्शन है उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया। नेक्स्ट देखिए, जैव विविधता की दृष्टि से समृद्धतम क्षेत्र भारत में कौन सा है? तो गंगा का मैदान, ट्रांस हिमालयन, पश्चिमी घाट क्षेत्र, मध्य भारत। तो इसका सही ऑप्शन है पश्चिमी घाट क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता के तप स्थल वे स्थल हैं जहां है अल्प जैव विविधता, उच्चतम जैव विविधता, उच्चतम संरक्षण, एक एवं तीन दोनों। तो इसका सही ऑप्शन है बी, उच्चतम जैव विविधता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आईबीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है सी, इंटरनेशनल बायोलॉजिकल प्रोग्राम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मृदा, जल, वायु एवं ताप आते हैं। किसमें आते हैं? भौतिक पर्यावरण में, रासायनिक पर्यावरण में, औद्योगिक पर्यावरण में, जैविक पर्यावरण में। तो इसका सही ऑप्शन है भौतिक पर्यावरण में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल को माना जाता है नवीनीकरण संसाधन, अनवीनीकरण संसाधन, अपघटनी, रख रखाव हेतु अपघटनी नहीं एवं रख रखाव योग्य नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है नवीनीकरण संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह क्षेत्र जो वन जीवों के कल्याण हेतु संरक्षित है कहा जाता है। तो इसका सही ऑप्शन है सी, संकचूरी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, अधोलिखित जंतु हेतु संरक्षण प्रोग्राम भारतवर्ष में संचालित नहीं है। तो इसका ऑप्शन देखिए, बाघ, गैंडा, शेर, जेब्रा। तो इसका सही ऑप्शन है जेब्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वन पारिस्थितिकी तंत्र में शेर का ट्रॉफिक स्तर है। ऑप्शन देखिए T one, T two, T three, T four. तो इसका सही ऑप्शन है टी थ्री। चलिए नेक्स्ट देखिए, सरदार सरोवर बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ऑप्शन इसका देखिए महान महानदी, नर्मदा, सतलज, ब्रह्मपुत्र। तो इसका सही ऑप्शन है बी, नर्मदा नदी पर। चलिए नेक्स्ट देखिए, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान मशहूर है, किसके लिए मशहूर है? तो बाइसन, काला मृत, गैंडा, सफ़ेद शेर। तो गैंडा के लिए ये प्रसिद्ध है का, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। चलिए नेक्स्ट देखिए, जल पक्षियों के संरक्षण हेतु प्रसिद्ध अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? रणथंभौर, कांजीरंगा, कान्हा, भरतपुर। तो इसका सही ऑप्शन है भरतपुर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है भोपाल गैस कांड जिसमें मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस थी जिसे बना बनाती थी एक कंपनी। कौन सी कंपनी बनाती थी, किस देश की? तो अमेरिका की, रूस की, जापान की, इंग्लैंड की। तो इसका सही ऑप्शन है ए, अमेरिका की। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, वायुमंडल में उपस्थित नमी जब संघनित होकर दिखाई देने लगती है तो उसे क्या कहते हैं? कोहरा, तुषार, राख, धुआं। तो इसको कोहरा कहते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक अनुमान के अनुसार सीएफसी का जीवन काल होता है। यहाँ पर सीएफसी रहेगा, सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, तो सीएफसी का जीवन काल कितना होता है? तो इसका सही ऑप्शन है दस से सौ वर्ष। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मनुष्य के द्वारा सिगरेट पीना आता है व्यक्ति वायु प्रदूषक, ठीक है, व्यावसायिक वायु प्रदूषक, सामुदायिक वायु प्रदूषक, उपयुक्त सभी। तो इसका सही ऑप्शन है व्यक्तिगत वायु प्रदूषक। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, मनुष्य में पाए जाने वाला ब्रांकाइटिस रोग का मुख्य कारण है। तो ऑप्शन देखिए, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, शोर प्रदूषण, स्थल प्रदूषण। तो इसका ऑप्शन ए सही है, वायु प्रदूषण। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, त्वचा कैंसर मुख्य कारण है जल प्रदूषण, वजन परत का नष्ट होना, अम्लीय वर्षा, जन्म रोग। तो इसका सही ऑप्शन है बी, ओजोन परत का नष्ट होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सीएफसी का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर एफ रहेगा, सीएफसी का प्रयोग किया जाता है रेफ्रिजरेटर में, वातानुकूल यंत्र में, अंडों के कार्टून पैकिंग में, उपयुक्त सभी में। तो सभी में प्रयोग किया जाता है सीएफसी का। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, वायु प्रदूषण का रंग पर प्रभाव होता है तो रंगहीन हो जाता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, रंग चमकने लगता है, रंग पीला हो जाता है। तो इसका सही ऑप्शन है रंगहीन हो जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, 40 डीबी शोर का स्तर निर्धारित किया गया है किसके लिए? शयन कक्ष, सिनेमा घर, पुस्तकालय, बिजली के कड़क। तो इसका सही ऑप्शन है ए, शयन कक्ष के लिए 40 डेसिबल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, जब ध्वनि का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपरिवर्तित रहता है, क्या रहता है? अपरिवर्तित। ऑप्शन देखिए, चाल, आयाम, तीव्रता, आवृत्ति। तो इसकी फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होती, यानी आवृत्ति चेंज नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, स्पष्ट ध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल व ध्वनि स्रोत के बीच न्यूनतम दूरी होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? 20 मीटर, 17 मीटर, 10 मीटर, 5 मीटर। तो इसका सही ऑप्शन है 17 मीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, फ्रीक्वेंसी की इकाई है यानी आवृत्ति की इकाई है। ऑप्शन देखिए एम्पियर, वोल्ट, हर्ट्ज, न्यूटन। तो इसका सही ऑप्शन है एम्पियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ध्वनि तरंग नहीं चल सकती हैं, किसमें नहीं चल सकती? हाइड्रोजन में, लोहे में, निर्वात में, जल में। तो इसका सही ऑप्शन है निर्वात में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसके द्वारा सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण होता है? ऑप्शन देखिए, मोटर गाड़ी, रेलवे इंजन, पॉप म्यूजिक, हवाई जहाज की उड़ान भरना। तो इसका सही ऑप्शन है डी, हवाई जहाज का उड़ान भरना। चलिए नेक्स्ट देखिए, ध्वनि का प्रभाव कितने समय तक रहता है? तो ऑप्शन देखिए, एक एक बटा के पाँच सेकेंड, एक बटा के दस सेकेंड, एक बटा के बीस सेकेंड, एक बटा के दो सेकेंड। तो इसका सही ऑप्शन है एक बटा के दस सेकेंड। चलिए नेक्स्ट देखिए दोस्तों, प्रतिध्वनि का कारण है, तो इसका सही ऑप्शन है ध्वनि का प्रवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा नहीं सुना जा सकता है, इसका सही ऑप्शन है नहीं सुना जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, किसमें ध्वनि की चाल अधिकतम होती है? तो इस्पात में, इसका सही ऑप्शन है इस्पात में यानी स्टील में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं क्योंकि वो क्यों अंधेरे में उड़ पाते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है चमगादड़ पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं, यानी पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं चमगादड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, गैस में ध्वनि का वेग स्वतंत्र है, तो इसका सही ऑप्शन है दाब के। ठीक है, गैस में जो ध्वनि का वेग स्वतंत्र है तो दाब के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जब ध्वनि तरंग का संचरण होता है तो माध्यम के कण का, ऊर्जा का, तो इसका सही ऑप्शन है ऊर्जा का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ध्वनि का वेग निम्नलिखित माध्यम से घटते क्रम में नहीं है, तो घटते क्रम में नहीं है ध्वनि का, तो इसका देखिए हीरा कांच पानी, कांच हीरा पानी, पानी कांच हीरा, कांच पानी हीरा, तो इसका सही ऑप्शन है हीरा कांच पानी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नेक्स्ट है पराध्वनिक विमानों की चाल होती है ध्वनि की चाल के बराबर, ध्वनि की चाल के कम कुछ भी हो सकता है, इसका डी ऑप्शन सही है, ध्वनि की चाल से अधिक। ठीक है
दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन है हंड्रेड, जीरो डिग्री सेल्सियस पर हवा में ध्वनि का वेग होता है। तो इसका ऑप्शन देखिए 332 मीटर प्रति सेकेंड, बी ऑप्शन है 332 फुट प्रति सेकेंड, 1120 सेमी प्रति मिनट, 1120 सेमी सेकेंड। तो इसका सही ऑप्शन है ए, ठीक है, 332 मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें। ऐसे ही जीके की तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।